हाय एवरीवन, मैं हूं माधुरी एंड आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूं आपके साथ बहुत अच्छी वाली गुड न्यूज़। गुड न्यूज़ ये है कि Atos ने स्टार्ट कर दिया है मेल सेंड करना फॉर अ Interview. Interview के लिए मैंने उन्होंने स्टार्ट कर दिया सेंड करना, बट यहाँ पर मेल तो मिल गया, लेकिन हम इंटरव्यू देंगे कैसे, हमसे किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किस टाइप के नहीं पूछे जाएंगे, हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, क्या चीज़ हम प्रिपेयर करें क्या ना करें। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आप लोग के और सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको मिलेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो में बताऊंगी कि आपको क्या पढ़ के जाना है और क्या नहीं पढ़ के जाना है, किन बातों का आपको ध्यान रखना है, किन बातों का नहीं रखना है, सारी चीज़ें हम डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। इसलिए कहूँगी लास्ट वीडियो देखिएगा क्योंकि वीडियो होने वाली है आपके लिए इंपॉर्टेंट। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और बैठे-बैठे आराम से वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ जाइए और पहले फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे आपको ना रेड कलर की बटन दिख रही होगी, आप फटाफट से उस पर क्लिक करके एंड साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको उनकी नोटिफिकेशंस मिल सके। ठीक है, फॉर मोर अपडेट्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, मैं उस पर भी अपडेट्स डालती रहती हूँ। एंड इंस्टा पर अगर फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं। फिलहाल अब देख लेते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एंड साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेल किस टाइप का आया है वो भी देख लेते हैं। अगर अभी तक आपने इनबॉक्स नहीं चेक किया, आपने एग्जाम दे चुकी हो और अगर आपने नहीं चेकआउट किया है अपना मेल तो जाके आप मेल भी अपना चेकआउट कर लीजिएगा कि आपको मेल आया है कि नहीं। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको मेल आया है कि नहीं। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का मेल आएगा जो कि आज शाम को आया था, फाइव थर्टी नाइन पे आया था। तो इस तरह से आपको Atos की तरफ से मेल आएगा एंड नीचे में आपको टाइमिंग दी गई है कि आपको दस मिनट पहले ही ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, तो आप दस मिनट पहले मत करना, बीस मिनट पहले करके बैठ जाना, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि नेटवर्क इशू भी हो जाती है। तो आप लोग बीस मिनट पहले ही बैठ जाइएगा एंड साथ में अपना कैमरा जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। वेबकैम डॉट टेस्ट ऐसी कुछ है, आप उस पर क्लिक करके पहले अपना वेबकैम चेक कर लीजिएगा कि आपका वेबकैम अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आप अपना माइक चेक कर लीजिएगा। हाँ, यहाँ पर वन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप ईयरफोन का यूज़ नहीं करेंगे, आप वायर वाली जो हेडफोन होती है उसका यूज़ करेंगे। ठीक है, ये वो जो ब्लूटूथ वाली होती है ना उसका यूज़ नहीं करेंगे आप लोग, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो आपको ईयरफोन कौन सी यूज़ करनी है, जो कि वायर वाली होती है, आपको ब्लूटूथ वाली यूज़ नहीं करनी है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान देना। तो फिलहाल यहाँ पे आप लोग दस मिनट पहले, दस मिनट बोला गया है, बीस मिनट पहले आप लोग बैठ जाइएगा इंटरव्यू देने के लिए। अब यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा लाइट कलर पहन के बैठिएगा, ड्रेसअप में भी लाइट कलर के ड्रेस पहन के बैठिएगा, डार्क कलर में बैठिएगा। और हाँ, लाइटनिंग आनी चाहिए ताकि आपका फेस पूरी अच्छी तरह से क्लियर दिखे। तो आप चाहो तो विंडो के सामने बैठ सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो यहाँ पे कि लाइट्स ऑन कर सकते हो। ठीक है, दोनों में से आप कुछ भी करना है ताकि आपकी फेस अच्छी तरह से दिखे, ताकि उनको ये लगे कि हाँ आप चीटिंग नहीं कर रहे हो, अच्छे से इंटरव्यू दे रहे हो। तो ये तो हो गई कि आपको तैयार कैसे होना है और आपको किन किन चीज़ों को ध्यान रखना है। और हाँ, बैकग्राउंड में आपके वॉइस नहीं आनी चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखना। अपना मोबाइल साइलेंट रखिएगा और साथ में जब आप बैठे हो ना तो आपके पीछे जो बैकग्राउंड होता है वो उस पर कुछ और ना लटका उटका हो, होता है ना कि हम बहुत सारी चीज़ें होती हैं पीछे यार, तो पीछे का लोकेशन आपको अच्छा होना चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये तो हो गई कि आपको ड्रेसअप कैसे होना है, आपको किन किन बातों का छोटी छोटी बातें होती हैं ध्यान रखना है। फिलहाल देख लेते हैं कि आपको प्रिपेयर क्या करना है। तो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं। सबसे पहले तो आपको प्रिपेयर क्या करना है, इंट्रोडक्शन, ठीक है, सेल्फ इंट्रोडक्शन वो आपका इंपॉर्टेंट है। सेल्फ इंट्रोडक्शन में आपको कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना है। वो बातें क्या ध्यान रखनी है कि आप जब सेल्फ इंट्रोडक्शन दोगे तो आप वहाँ पे अपने फादर मदर का नेम इंक्लूड नहीं करोगे, स्ट्रिक्टली बोल रही हूँ, बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं करोगे। आपको क्या इंक्लूड करना है, आपका नेम हो गया, आपका एड्रेस हुआ, आपने कहाँ से ग्रेजुएशन की है, आपने स्कूलिंग क्या की है, आपके परसेंटेज कितने थे, ड्यूरिंग ग्रेजुएशन आपने क्या किया है, उसके बाद से आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया तो उसके बारे में बताएंगे। उसके बाद से अगर आप अपना हॉबीज़ बताना चाहते हो तो ऐड कर सकते हैं, स्ट्रेंथ वीकनेस बताना चाहते हो तो ऐड कर सकते हैं। And the last is that's all about myself, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं ऐड करना है, ठीक है। आप इंट्रोडक्शन में जितना ज़्यादा ऐड करोगे आपसे क्वेश्चन उतने ही ज़्यादा पूछे जाएंगे, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सेल्फ इंट्रोडक्शन हो गया, उसके बाद से होता है आपका फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट। ये भी इंपॉर्टेंट है। फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपका फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट क्या था, उसमें आपने क्या प्रोजेक्ट बनाया था, आपने कौन कौन से कंपोनेंट यूज़ किए थे, या फिर आपने कौन सी लैंग्वेज यूज़ की थी, किस लैंग्वेज पे बेस्ड आपने ये चीज़ बनाया था, ये सारी चीज़ें क्वेश्चन पूछी जाती हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। इसके बाद फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट हो गया, अब इसके बाद आपको क्या पढ़ना है वो देख लेते हैं। उसके बाद से आती है आपकी लैंग्वेज। आप जिस भी लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो आप उस लैंग्वेज को पढ़ सकते हो, तैयार कर सकते हो। बहुत लोग का होता है सी अच्छा होता है, बहुत लोग के पाइथन अच्छे होते हैं, बहुत लोग के जावा होते हैं, बहुत लोग के सी प्लस प्लस होते हैं। कोई भी लैंग्वेज हो आपकी, आप उस लैंग्वेज को अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, बेसिक्स तैयार कर लीजिएगा, ताकि आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उनके आंसर दे सको, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना। प्लस आप जो भी लैंग्वेज बताओगे ना उससे साथ आपको कंपैरिजन भी पूछा जाएगा कि आप कंपैरिजन करके बताओ। जैसे कि एग्जांपल में अगर आपने चूज़ किया कि सी, मुझे सी आती है, तो फिर वो कहेगा ठीक है सी और सी प्लस प्लस में, सॉरी सी, सी प्लस प्लस या फिर सी और जावा में डिफरेंस बता दो। ज़्यादातर पूछा जाता है सी और जावा में डिफरेंस पूछा जाता है, लेकिन हाँ कभी कभी सी प्लस प्लस में भी पूछा जा सकता है। तो सी प्लस प्लस उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ सी एंड जावा में डिफरेंस पूछा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद अगर आप पाइथन चूज़ करते हैं तो वहाँ क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है तो पाइथन चूज़ किया तो ठीक है बताओ पाइथन और जावा में क्या डिफरेंस है। तो कुछ इस टाइप के आपको डिफरेंस वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो भी आप लैंग्वेज चूज़ करोगे उसके कंपैरिजन में दूसरा लैंग्वेज रख दिया जाता है।
तो उसके बाद से आपने वो कंपैरिजन बता दिया। फिर जो लैंग्वेज आपने बताई है कि मुझे जस्ट इमेजिन कि आपने बोल दिया कि आपको सी आती है, ठीक है, तो फिर वो क्या करेगा, आपको सी से क्वेश्चन पूछना स्टार्ट करा है, साथ में एक प्रोग्राम भी दे देता है कि ठीक है आपको सी आती है तो सी से आप काम करो, टेबल प्रिंट करके दिखाओ टू का, एंड टू का टेबल प्रिंट करो, साथ में मुझे लॉजिक समझाओ कि आपने यहाँ पे कौन सी लॉजिक यूज की है, कौन सा लूप लगाया है, तो उसे आपको एक्सप्लेन करना होगा। तो कुछ इस टाइप के ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं पूछे जाते, ईजी ईजी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी लैंग्वेज की बात, तो आप लोग लैंग्वेज अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद से आपका आता है उप्स, ठीक है, आप उप्स पढ़ लेना। उप्स में क्या पढ़ोगे आप लोग, उप्स से मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, उसे चेकआउट कर लेना। उप्स से रिलेटेड जितनी भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैंने सारे के सारे कवर करके रखे हैं, एक एक पॉइंट कवर करके रखा है, कुछ भी नहीं छोड़ा है यहाँ पर उप्स से जितने पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप चाहो तो उस वीडियो को देख लेना, उससे आपको क्या होगा ना कि एक बार उप्स की प्रिपरेशन भी हो जाएगी। ऐसी लैंग्वेज है जिससे क्वेश्चंस ना कंफर्म कंफर्म रहते हैं, आपसे पूछे ही जाते हैं, ठीक है, इसलिए कहूँगी इसे जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उप्स के बाद आता है आपकी डेटा स्ट्रक्चर। अगर आप सी एस आई टी के हो तो डेटा स्ट्रक्चर पूछे जाएंगे, एंड डेटा स्ट्रक्चर में आपसे क्या पढ़ना है, चाहे आप सी एस आई टी से हो या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से हो, पूछे जाएंगे। अब डेटा स्ट्रक्चर में आपको क्या पढ़ना है उसे देख लो, ठीक है। यहाँ पर पूछा जाएगा कि आपको सॉर्टिंग के टेक्निक्स क्या क्या है, सॉर्टिंग क्या होता है एंड उसकी टेक्निक्स क्या हैं, सर्चिंग क्या होती है एंड सर्चिंग की टेक्निक्स क्या हैं। हो गई ये चीज़, ये दोनों आप लोग पढ़ लेना। उसके बाद से आपको पढ़ना है एरे क्या होता है, उसके बाद से क्यू क्या होता है, स्टैक क्या होता है, और मुझे ऑफिस से मेल भी आ रही है, जस्ट अ मिनट, मैं एक मिनट चेक कर लूँ, ठीक है, हो गया मेरा काम। हाँ, तो मैं क्या बता रही थी अभी आपको, आपको क्या पढ़ना है, एरे पढ़ लीजिएगा, क्यू पढ़ लीजिएगा, स्टैक, इनकी डेफिनेशन पढ़ लीजिएगा, डेफिनेशन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई आपकी डेटा स्ट्रक्चर की। एंड द लास्ट इज आपका आता है एसक्यूएल। एसक्यूएल भी पढ़ लीजिएगा। एसक्यूएल से क्या क्वेश्चंस होंगे वो भी देख लेते हैं। एसक्यूएल से आपसे बेसिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हार्ड नहीं क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एसक्यूएल से आपको डेफिनेशन पूछा जा सकता है, डिलीट एंड ड्रॉप पे डिफरेंस क्या होता है, और इसी तरह से आपको बेसिक क्वेरी आपको नहीं दी जाएगी। लेकिन हाँ, अगर आप कहते हो कि आपको अच्छी तरह से एसक्यूएल आता है, तब तो भैया आपको थमा देंगे कि ये लोग क्वेरी करके दिखाओ, एक क्वेरी लिखो, एक कमांड लिखो, तो आपको वो क्वेरी करनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप कहते हो कि आपको बेसिक नॉलेज है एसक्यूएल की, उस केस में आपसे सिर्फ और सिर्फ थ्योरी पूछी जाएगी, थ्योरी पूछ के आपका वहीं स्टॉप हो जाएगा, आपसे ज़्यादा एसक्यूएल के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आप अपना देख लेना, अगर आप एडवांस बताते हो कि हाँ मुझे आती है अच्छी तरह से, तब तो भैया क्वेरी के लिए तैयार रहना, आपको क्वेरी मिल जाएगी। बट अगर कहते हो नहीं आती है तो आपसे सिर्फ डेफिनेशन पूछ लिया जाएगा।
तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें कवर कर दी, इससे बाहर आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। हाँ, अगर उनको आप, आपका कम्युनिकेशन स्किल चेक करना होगा तो उस केस में आपको बोला जा सकता है कि कोई भी एक टॉपिक या एचआर टाइप के क्वेश्चंस, जस्ट के आपने कौन सी, आपकी फेवरेट मूवी क्या है, आपने कौन सी मूवी देखी है अभी रिसेंट में, कौन सी मूवी देखी है, उसके बारे में एक्सप्लेन कीजिए। अगर उनका मूड अच्छा रहा और ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन नहीं पूछा है तो वो इस तरह के भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। होता क्या है ना कि इंटरव्यूअर के मूड का कोई नहीं जानता यार कि कौन सा इंटरव्यूअर कैसा है। कभी-कभी होता है कि बहुत लोग को अच्छे इंटरव्यूअर मिल जाते हैं जो कि आपसे सिर्फ ईजी ईजी क्वेश्चन और एचआर टाइप के क्वेश्चन पूछ के रख देते हैं, बट कुछ कुछ बहुत स्ट्रिक्ट मिल जाते हैं जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो कुछ ऐसे मिल जाते हैं जो आपसे एक या दो क्वेश्चन टेक्निकल पूछ के और इसके बाद एंड कर देते हैं। तो कई टाइप के होते हैं इंटरव्यूअर, मूड पे होता है उनका मूड जैसा भी रहे, फिलहाल जो भी हो, हमें क्या करना है, हमें तो देखना है अपना इंटरव्यू बेस्ट देना है, ठीक है। तो आपको मैंने आज की वीडियो में जो भी चीज़ें बताई इन्हें एक बार पढ़ के जाइएगा ताकि आपका इंटरव्यू अच्छा हो, ठीक है। इंटरव्यू देने के बाद अगर आप चाहते हो अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो या फिर मुझे मेल कर सकते हो, अपनी एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही है, मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।